नमस्कार दोस्तों, Udaan IAS administrative academy के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म में आपका स्वागत है। मेरा नाम रवि गोयल है। आज के इस वीडियो में हम गणित विषय के एक महत्वपूर्ण टॉपिक घातांकी भाग पर आधारित प्रश्न पर चर्चा करेंगे, जो कि CGPSC तथा CGVYAPAM द्वारा आयोजित की जाने वाली विभिन्न परीक्षाओं के दृष्टिकोण से बहुत महत्वपूर्ण है। आगे बढ़ने से पहले आपके लिए कुछ जानकारियां। 10 वर्षों की निरंतरता को बनाए हुए इस वर्ष भी हमारे द्वारा CGPSC प्री टेस्ट सीरीज 2021 प्रारंभ की जा रही है, जो कि 16 मई से प्रारंभ होगी। इस टेस्ट सीरीज में कुल 72 टेस्ट शामिल होंगे। टेस्ट सीरीज ऑफलाइन एवं ऑनलाइन होगी। जैसा कि आपको पता होगा, वर्तमान में कोरोना महामारी को लेकर स्थितियां सामान्य नहीं हैं। प्रदेश के अधिकांश जिलों में लॉकडाउन की स्थिति है, तो वर्तमान में आप टेस्ट सीरीज को ऑनलाइन ज्वाइन कर सकते हैं। जब स्थितियां सामान्य हो जाएंगी, कोचिंग वगैरह खुल जाएंगी, तो आप टेस्ट सीरीज को ऑफलाइन भी दे सकते हैं। टेस्ट सीरीज से संबंधित अधिक जानकारी के लिए आप दिए गए नंबर पर कांटेक्ट कर सकते हैं। इसके अलावा टेस्ट सीरीज से संबंधित जानकारियों के लिए हमारे द्वारा कुछ वीडियोस यूट्यूब चैनल पर प्रोवाइड किए गए हैं, जिनका लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। हमारे द्वारा व्यापम के परीक्षाओं के लिए स्पेशल बैच प्रारंभ की गई है, जिसमें मैथ्स, रीजनिंग, हिंदी, इंग्लिश तथा कंप्यूटर विषय को शामिल किया गया है। जैसा कि आपको पता होगा, व्यापम द्वारा कुछ वैकेंसीज निकाली गई हैं, जैसे मंडी निरीक्षक, मंडी उप निरीक्षक। इसके अलावा कुछ वैकेंसीज आने की उम्मीद है व्यापम की। तो उन परीक्षाओं को ध्यान में रखते हुए हमारे द्वारा व्यापम के लिए एक स्पेशल बैच आरंभ किया गया है। अधिक जानकारी के लिए आप दिए गए नंबर पर कांटेक्ट कर सकते हैं। ये जो बैच है 7 मई से आरंभ हो चुका है। इसमें क्लासेस लाइव प्रोवाइड की जाएंगी आपको जूम ऐप के माध्यम से या गूगल मीट के माध्यम से। तो आप अधिक जानकारी के लिए दिए गए नंबर पर कांटेक्ट कर सकते हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं। आज का जो टॉपिक है घातांकीय भाग पर आधारित प्रश्न। देखिए प्रश्न किस प्रकार के आते हैं, तो आप देख पा रहे हैं 68 की पावर 88, इसको आप डिवाइड कर रहे हैं 67 से, और प्रश्न पूछेगा शेषफल क्या होगा। घातांकी भाग का मतलब क्या हुआ, सबसे पहले घात के रूप में आपको अंश में डेटा दिया रहेगा और इसको भाग करने बोलेगा और आपसे पूछेगा शेषफल क्या होगा। दूसरा प्रश्न आप देख पा रहे हैं तिरालीस की पावर 45 प्लस चार, इसको डिवाइड कर रहे हैं 44 से और आपसे पूछा है शेषफल क्या होगा। तो इस प्रकार के प्रश्न आजकल बहुत पूछे जा रहे हैं। CGPSC की जो परीक्षाएं होती हैं या CGVYAPAM द्वारा जो आयोजित होती हैं परीक्षाएं, उसमें घातांकी भाग पर आधारित प्रश्न को शामिल किया जाता है।
किस प्रकार से अप्रोच होगी, कैसे बनेंगे, उस पर चर्चा करेंगे अभी। आप देख पा रहे हैं, ये सारे प्रश्न जो हैं, घातांकी भाग पर आधारित प्रश्न हैं। इसके अलावा एक और वैरायटी का प्रश्न बनेगा, उस पर भी चर्चा करेंगे। तो बात करते हैं प्रश्न को किस प्रकार से सॉल्व करना है। तो प्रश्न को आप अगर सोचेंगे कि भाई अड़सठ की पावर अट्ठासी लिखा है, इसका मतलब क्या हुआ? अड़सठ को अट्ठासी बार क्या कर रहा हूँ मैं? गुणा कर रहा हूँ। अड़सठ की पावर अट्ठासी का मतलब क्या होगा? आप अड़सठ को क्या कर रहे हैं? अट्ठासी बार गुणा कर रहे हैं और उसको डिवाइड कर रहे हैं सड़सठ से। तो प्रैक्टिकली अगर सोचेंगे तो ऐसा कर पाना पॉसिबल नहीं है बिना कैलकुलेटर के। ठीक? तो भाई कैसे बनेगा ये क्वेश्चन? तो इस प्रकार के प्रश्नों को सॉल्व करने के लिए आपको कुछ रिजल्ट पता होने चाहिए। पहला रिजल्ट देखिए क्या होगा। पहला रिजल्ट है कि x की पावर n plus one, ऐसा कुछ फॉर्मेट अगर आपको दिखता है x की पावर n plus one के जैसा, तो ये हमेशा x प्लस वन से विभाजित होगा, हमेशा x प्लस वन से विभाजित होगा, जहाँ पर n होना चाहिए विषम। यह पहला रिजल्ट है, समझेंगे अभी। दूसरा रिजल्ट है x की पावर n माइनस वन, ये हमेशा x माइनस वन से विभाजित होगा, x माइनस वन से विभाजित होगा, जहाँ पर n सम भी हो सकता है और विषम भी हो सकता है। पहले ये दो रिजल्ट समझेंगे, उसके बाद दो रिजल्ट और आएँगे जहाँ से बहुत बार व्यापम में प्रश्न पूछे गए हैं। तो पहला रिजल्ट क्या बोल रहा है कि x की पावर n प्लस वन के जैसा अगर कुछ फॉर्मेट आपको दिखता है और जहाँ पे n विषम है तो ये x प्लस वन से क्या होगा, विभाजित होगा। ये हमेशा आप सत्य मान के चलेंगे। जैसे एग्जाम्पल के लिए देखिए, तीन की घात पाँच लिख दिया प्लस वन, इसको मैं डिवाइड करता हूँ किससे, चार से। आप देख पा रहे हैं x की पावर n प्लस वन के जैसा फॉर्मेट है ये। X यहाँ पे तीन है, n यहाँ पे पाँच है, प्लस वन, इसको डिवाइड कर रहे हैं चार से, मतलब x प्लस वन से। तो ये जो डेटा है ये चार से पूरी तरह विभाजित होगा। आप देख सकते हैं तीन की पावर पाँच कितना हो जाएगा, यहाँ पे तो छोटा सा डेटा है, आप यहाँ पे सिंप्लीफाई भी कर सकते हैं। तीन त्रिका नौ, नौ त्रिका सत्ताईस, सत्ताईस त्रिका इक्यासी, इक्यासी त्रिका कितना हो जाएगा, दो सौ तिरालीस। दो सौ तिरालीस में एक जोड़ दीजिए, कितना आ गया, दो सौ चौरालीस। तो ये आया दो सौ चौरालीस, नीचे कितना है चार, ये देखिए पूरी तरीके से क्या हो रहा है? विभाजित हो रहा है। लेकिन यहाँ पे तो पावर में पाँच है तो आप आसानी से कैलकुलेट कर लिए। लेकिन प्रश्न में आप देख पा रहे हैं पावर में कितना है? अट्ठासी, पावर में कितना है? पैंतालीस। मतलब यहाँ पे कैलकुलेट करना आसान नहीं होगा। तो मैं कह क्या रहा हूँ आपसे कि ऐसा कुछ फॉर्मेट आपको दिखता है, x की पावर n plus one के जैसा तो ये हमेशा x plus one से क्या होगा? विभाजित होगा। आप इसको हमेशा सत्य मान के चलेंगे। हर बार ऐसा करना पॉसिबल नहीं है। तो x की पावर n plus one, ये x plus one, x plus one मतलब क्या? थ्री प्लस वन मतलब फोर से क्या होगा? विभाजित होगा। कैलकुलेशन करना यहाँ पे आसान है, लेकिन जो प्रश्न आएँगे वहाँ पे पावर बहुत ज़्यादा होगा, घात बहुत ज़्यादा होगा, तो कैलकुलेशन करना आसान नहीं होगा। तो आप हमेशा इसको सत्य मान के चलेंगे। दूसरा क्या बोल रहा है? X की पावर n minus one, ऐसा कुछ फॉर्मेट अगर मिलता है तो यह हमेशा x minus one से क्या होगा? विभाजित होगा। जैसा एग्जाम्पल देखिए, तीन की घात चार माइनस एक, ये दो से हमेशा क्या होगा? विभाजित। देख पा रहे हैं, x की पावर n minus one, ये x minus one से हमेशा क्या होगा? विभाजित। कैलकुलेशन करके देखिए, तीन की पावर चार इक्यासी होता है, इक्यासी में एक गया कितना बचेगा? अस्सी, और अस्सी दो से क्या होगा? विभाजित होगा। तो यहाँ पे तो आप कर पा रहे हैं, लेकिन पावर अगर चालीस हो गया मान लीजिए, तो आप कैसे कर पाएँगे कैलकुलेशन? तो हमेशा इन दोनों रिजल्ट को आप सत्य मान के चलेंगे। ऐसा कुछ फॉर्मेट दिखता है जहाँ पे n विषम है तो x प्लस वन से हमेशा विभाजित होगा, पूर्णतः विभाजित। पूर्णतः विभाजित का मतलब शेषफल जीरो। ऐसा कुछ फॉर्मेट अगर दिखता है तो x माइनस वन से हमेशा विभाजित होगा, जहाँ पे n सम भी हो सकता है और विषम भी हो सकता है। पहले वाले केस में n केवल विषम होना चाहिए, जबकि दूसरे वाले केस में n सम भी हो सकता है और विषम भी हो सकता है। अब बात यह आती है कि इन दोनों रिजल्ट को इन प्रश्नों में किस प्रकार से अप्लाई करेंगे। ठीक, तो सबसे पहली बात, कौन सा रिजल्ट किस प्रकार के प्रश्न में अप्लाई होगा? तो आप देख पा रहे हैं हर प्रश्न में x की पावर n आपको दिया रहेगा। ये देखिए, x की पावर में n, x की पावर में n, और भी प्रश्न आप देख सकते हैं, x की पावर में n, यहाँ देखिए x की पावर में n, x की पावर में n, मतलब हर प्रश्न में आपको x की पावर में n दिया रहेगा।
अब अगर मैं 68 को x बोलता हूं तो 67 क्या हो जाएगा? X minus one. अगर मैं 43 को x बोलता हूं तो 44 क्या हो जाएगा? X plus one. मतलब ऊपर बड़ा है नीचे छोटा है, मतलब डिवाइड किससे कर रहे हैं आप? X minus one से। ऊपर छोटा नीचे बड़ा, मतलब डिवाइड किससे कर रहे हैं आप? X plus one से। समझ पा रहे हैं? ऊपर 68 है नीचे 67 है, मतलब डिवाइड कर रहे हैं आप x minus one से। ऊपर 43 नीचे 44, मतलब डिवाइड कर रहे हैं आप x plus one से। और x minus one से डिवाइड कर रहे हैं मतलब सेकंड वाला रिजल्ट अप्लाई होगा, x plus one से डिवाइड कर रहे हैं मतलब फर्स्ट वाला रिजल्ट अप्लाई होगा। इस प्रकार से आपको पहचानना है। उसके बाद क्या करना है, अब आप देख पा रहे हैं ये जो पहला प्रश्न लिखा है 68 की पावर 88, इसको डिवाइड कर रहे हैं 67 से। आपने देखा डिवाइड किससे कर रहे हैं? X minus one से। अगर x minus one से डिवाइड कर रहे हैं तो ऊपर क्या करिए, x की पावर n minus one का फॉर्मेट बना के अलग कर दीजिए। आपको यह समझना है कि x minus one से अगर आप डिवाइड कर रहे हैं तो ऊपर x की पावर n minus one का फॉर्मेट बनाइए और उसको अलग कर दीजिए। तो मैं क्या करता हूं, देखिए ऊपर x की पावर n minus one का फॉर्मेट बना के इसको अलग कर दिया। अब भाई माइनस वन अपने मन से लगाया हूं तो इसको बैलेंस करने के लिए क्या लगाना पड़ेगा? Plus one. डिवाइड किससे कर रहे हैं? 67 से। अब एक बात समझिए, x की पावर n minus one, जहां पे n क्या है? सम। आपको पता है n सम भी हो सकता है विषम भी हो सकता है। तो x की पावर n minus one, ये x minus one से हमेशा क्या होगा? विभाजित होगा। मतलब ये डेटा 67 से क्या होगा? हमेशा विभाजित, मतलब शेषफल कितना बचेगा? एक बचेगा। कितना आसान है। तो केवल आपको यह समझना है कि अगर मैं x minus one से डिवाइड करता हूं तो आप ऊपर x की पावर n minus one का फॉर्मेट बना दीजिए, जो कि x minus one से हमेशा डिवाइड होगा, जो बचेगा वो शेषफल। अगर मैं x plus one से डिवाइड करता हूं तो आप ऊपर क्या करिए, x की पावर n plus one का फॉर्मेट बना दीजिए, उसके अलावा जो बचेगा वो शेषफल होगा। क्यों जो बच रहा है वो शेषफल हो रहा है, इस बात को भी समझ सकते हैं। जैसे 20 जो है ये 4 से क्या होता है, पूर्णतः विभाजित होता है, हमेशा विभाजित होता है, आपको पता है। अगर मैं 20 में एक जोड़ देता हूं और 4 से विभाजित करता हूं तो ये एक क्या होगा, रिमाइंडर होगा, शेषफल होगा। आप देख भी सकते हैं 21 को अगर आप 4 से भाग देते हैं तो शेषफल कितना बचता है, एक बचता है।
तो आपको इस फॉर्मेट में समझना है कि भाई 20 जो है ये 4 से पूर्णतः विभाजित है तो इस केस में शेषफल कितना बचेगा? एक। आप चाहें तो पूरी तरीके से कैलकुलेशन करके देख सकते हैं। 20 और एक 21 हो गया 21 को 4 से भाग दिया, शेषफल एक बच रहा है। अगर मैं 20 में दो जोड़ देता हूँ और 4 से भाग देता हूँ तो शेषफल कितना बचेगा? दो। आप देख भी सकते हैं 22 को 4 से भाग देंगे तो शेषफल कितना आएगा? दो ही तो आएगा। समझ पा रहे हैं? तो यहाँ पे क्या हो रहा था, ये जो डेटा था ये 67 से क्या हो रहा था, पूर्णतः विभाजित हो रहा था। 68 को x बोल रहा हूँ, इसको n बोल रहा हूँ, तो x की पावर n माइनस वन, ये x माइनस वन से हमेशा क्या होगा, विभाजित। तो ये डेटा 67 से हमेशा क्या हो रहा है, विभाजित, तो जो बचा है वो क्या है, शेषफल है। दूसरा क्वेश्चन आप देख सकते हैं, दूसरा क्वेश्चन क्या है, तिरालीस की पावर 45 प्लस चार, इसको डिवाइड कर रहे हैं चौवालीस से। अब यहाँ पे आपने देखा कि डिवाइड कर रहा हूँ x प्लस वन से, तो आप क्या करिए, x की पावर n प्लस वन का फॉर्मेट बना के इसको अलग कर दीजिए। प्लस वन लिखे तो माइनस वन तो लिखना ही पड़ेगा अपने मन से, क्योंकि अपने मन से प्लस वन लिखे हो तो उसको बैलेंस करने के लिए माइनस वन लिखना पड़ेगा, और ये प्लस चार पहले का है उसको छोड़ दीजिए। डिवाइड कर रहे हैं किससे, चौवालीस से। अब थोड़ा सा सिंप्लीफाई कर लीजिए, x की पावर n प्लस वन को कुछ भी मत करिए, माइनस वन प्लस फोर कितना हो गया, प्लस थ्री, डिवाइड कर रहे हैं चौवालीस से। x की पावर n प्लस वन, ये x प्लस वन से हमेशा क्या होगा, विभाजित होगा। शेषफल कितना बच गया, तीन बच गया। समझ पा रहे हैं, बहुत आसान बनता है, केवल आपको दो रिजल्ट यहाँ पे समझने हैं, दो रिजल्ट और आएँगे जो कि इन्हीं से मिलते जुलते होंगे। तो यहाँ पे केवल आपको दो रिजल्ट समझना है। X माइनस वन से डिवाइड करते हैं तो ऊपर x की पावर n माइनस वन का फॉर्मेट बना दीजिए, जो बचेगा वो शेषफल होगा। X प्लस वन से डिवाइड कर रहे हैं तो ऊपर x की पावर n प्लस वन का फॉर्मेट बना दीजिए, जो बचेगा वो शेषफल होगा। क्यों शेषफल होगा तो आप यहाँ से समझ सकते हैं। पूरा कैलकुलेशन करके बताना पॉसिबल नहीं है, छोटे छोटे एग्जाम्पल लीजिए। छोटे छोटे एग्जाम्पल लेने का मतलब इस प्रकार के कि भाई ये डेटा अगर चार से पूर्णतः विभाजित है तो एक शेषफल, ये डेटा अगर चार से पूर्णतः विभाजित है तो ये शेषफल। और ये शेषफल क्यों है, क्योंकि भाजक से छोटे हैं। समझ पा रहे हैं? अगर यहीं पे अगर मैं 20 में 5 जोड़ के 4 से विभाजित करूँ तो 5 शेषफल नहीं होगा, क्योंकि शेषफल हमेशा भाजक से छोटा है। शेषफल कितना होगा यहाँ पे, एक होगा, क्योंकि 20 पूरी तरीके से विभाजित हुआ, 5 को भाग दिया तो शेषफल एक आया। यहाँ पे ऑलरेडी एक दो ये छोटे थे भाजक से, इसीलिए शेषफल हो गए। उसी प्रकार यहाँ पे तीन ये 44 से छोटा है, इसीलिए शेषफल। यहाँ पे एक ये सड़सठ से छोटा है, इसीलिए शेषफल हो गया।
और x की पावर n minus one ये x minus one से विभाजित, x की पावर n plus one ये x plus one से विभाजित। ठीक, कुछ और क्वेश्चन देखते हैं इसमें। 75 की पावर में पैंसठ प्लस पैंतीस, इसको डिवाइड कर रहे हैं छिहत्तर से, बहुत आसानी से बना सकते हैं। 75 की पावर में पैंसठ प्लस पैंतीस, इसको डिवाइड कर रहे हैं छिहत्तर से। डिवाइड किससे कर रहे हैं? X plus one से, क्योंकि अगर मैं इसको x बोलता हूं तो ये क्या है? X plus one, तो आप ऊपर क्या करिए, x की पावर n plus one का फॉर्मेट बना लीजिए, बन गया। प्लस वन लिखे तो माइनस वन लिख दीजिए, प्लस पैंतीस, डिवाइड कर रहे हैं इसको छिहत्तर से, सिंप्लीफाई कर लीजिए। ये देखिए यहां कितना बचेगा, चौंतीस डिवाइड बाई कितना, छिहत्तर। ये डेटा छिहत्तर से हमेशा विभाजित होगा, शेषफल कितना मिल गया आपको, चौंतीस मिल गया। कुछ लोग ऐसा भी सोच सकते हैं कि सर ये माइनस वन प्लस वन क्यों कर रहे हो आप, आप सीधे पैंतीस में से एक दे दीजिए तो बन जाएगा x की पावर n plus one और यहां पे बचेगा कितना, चौंतीस, जो कि शेषफल होगा। कर सकते हैं बिल्कुल, लेकिन कंफ्यूजन ना हो इसीलिए मैं आपको बिल्कुल आसान तरीके से समझा रहा हूं कि प्लस वन लिखे तो बैलेंस करने के लिए माइनस वन, माइनस वन लिखे तो बैलेंस करने के लिए प्लस वन। केवल आपको समझना है डिवाइड किससे कर रहा हूं, ऊपर 75 नीचे 76, मतलब डिवाइड कर रहा हूं x plus one से, तो आप ऊपर x की पावर n plus one का फॉर्मेट बना के अलग कर दीजिए, जो बचेगा जो बचेगा वो क्या होगा, शेषफल हो जाएगा। क्लियर है यहां तक? अगला क्वेश्चन देख सकते हैं, 18 की पावर 15 प्लस 4, इसको डिवाइड कर रहे हैं 17 से। 18 की पावर 15 प्लस 4, इसको डिवाइड कर रहे हैं 17 से। डिवाइड कर रहे हैं किससे, x minus one से, तो ऊपर क्या करिए, x की पावर n minus one का फॉर्मेट बना के अलग कर दीजिए। माइनस वन लिखे तो बैलेंस करने के लिए प्लस वन और प्लस फोर पहले से है, तो ये क्या हो जाएगा, 18 की power 15 minus one plus one plus four कितना हो जाएगा, प्लस फाइव डिवाइड बाई सत्रह। ये डेटा सत्रह से हमेशा क्या होगा, विभाजित, शेषफल कितना बचा, पांच। समझ पा रहे हैं बात को? बहुत आसान बनते हैं क्वेश्चन, थोड़ा सा आपको ध्यान रखना है। रिजल्ट समझ जाइए कैसे अप्रोच होगा आपका प्रश्न को बनाने का, उसके बाद प्रश्न में कुछ नहीं बचता। 10 सेकंड 15 सेकंड में आप क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं। जैसे अगला क्वेश्चन देखिए, 67 की पावर में 67 प्लस 67, इसको डिवाइड कर रहे हैं 68 से, और शेषफल पूछा है क्या होगा, तो x plus one से डिवाइड कर रहे हैं तो ऊपर x की पावर n plus one का फॉर्मेट बनाइए, इसको अलग कर दीजिए। प्लस वन लिखे तो माइनस वन लिखना पड़ेगा और प्लस सिक्सटी सेवन पहले से है, तो ये क्या हो जाएगा, 67 की पावर 67 प्लस वन Minus one plus sixty seven क्या हो जाएगा? प्लस का सिक्सटी सिक्स, क्योंकि आपको पता है माइनस और प्लस घटेगा, चिन्ह होगा बड़े वाले का, तो ये कैंसिल होगा 68 से। क्यों? क्योंकि x की पावर n प्लस वन, जहां पे n विषम है, ये x प्लस वन से हमेशा विभाजित होगा। शेषफल कितना बच गया? 66 बच गया। समझ पा रहे हैं? चलिए दो क्वेश्चन और देखेंगे इसमें जो थोड़े अलग हैं। यहां देखिए 45 की पावर में 50 माइनस 9, इसको डिवाइड कर रहे हैं 44 से। 45 की पावर में 50 माइनस 9, इसको डिवाइड कर रहे हैं आप किससे? 44 से। अब यहां पे समझिए, अगर मैं इसको x बोल रहा हूं तो ये क्या है? x माइनस वन, और x माइनस वन से अगर आप डिवाइड कर रहे हैं तो ऊपर क्या करिए, x की पावर n माइनस वन का फॉर्मेट पहले बनाइए। तो x की power n minus one, minus one लिखा तो बैलेंस करने के लिए प्लस वन माइनस नौ पहले से है, डिवाइड कर रहे हैं किससे? चौवालीस से। थोड़ा सिंप्लीफाई कर लीजिए, तो सिंप्लीफाई करने में आपको यहां पे माइनस का आठ दिखेगा। अब देखिए थोड़ा सा चेंज हो गया, ये डेटा तो चौवालीस से विभाजित हो रहा है लेकिन माइनस आठ बच रहा है। समझ पा रहे हैं? मतलब यहां पे शेषफल माइनस आठ तो नहीं होगा। क्यों नहीं होगा? क्योंकि थोड़ा सा कंपेयर करेंगे आप तो आप यहां पे देखिए ये डेटा 68 से पूरी तरीके से विभाजित हो रहा है, तो जो जोड़ेंगे वो क्या बचेगा? शेषफल बचेगा। लेकिन यहां पे थोड़ा सा गड़बड़ हो गया, ये डेटा 44 से पूर्णतः विभाजित हो रहा था लेकिन उसमें से आप 8 घटा दिए, अब जो बनेगा वो 44 से विभाजित नहीं होने वाला। समझ पा रहे हैं बात को? एग्जाम्पल समझिए, जैसे 20 जो है ये 4 से विभाजित हो रहा है, समझेंगे इस बात को। इसमें आप क्या किए, 3 घटा दिए। बहुत अच्छी से समझिए, 20 4 से विभाजित हो रहा था, अगर मैं ऐसा लिखता हूं 20 प्लस तीन बटे चार तो शेषफल 3 आएगा, लेकिन यहां पे शेषफल 3 आएगा क्या? करके देखिए तो 20 में से 3 गया कितना, 17, 17 को भाग दिया 4 से, शेषफल कितना आ रहा है, 1 आ रहा है। ये तो क्यों एक आ रहा है? क्योंकि 20 4 से विभाजित हो रहा था लेकिन आप उसमें से 3 घटा दिए, 3 घटा दिए, लेकिन 3 घटाने से हो क्या गया, यहां पे 17 हो गया। अब 17 को 4 से भाग दूंगा तो शेषफल तो 1 आ रहा है, जबकि प्लस में अगर डेटा होता तो सीधे ये क्या होता, शेषफल होता। माइनस करने से पूरा गेम जो है वो बिगड़ चुका है। ये डेटा हो रहा था विभाजित लेकिन आप उसमें से कुछ घटा दिए, अब विभाजित नहीं होने वाला। एक और एग्जांपल देखिए, 36 ये 6 से विभाजित हो रहा है, अगर मैं 36 में से अगर मैं 36 में से दो घटा दिया, अब यहाँ पे शेषफल दो आएगा क्या? नहीं आएगा। लेकिन मैं अगर ऐसा लिखता कि 36 प्लस दो बटे छह, तो यहाँ पे शेषफल कितना आता? दो आता। तो यहाँ पे 36 छह से विभाजित हो रहा है, लेकिन उसमें से आप कुछ घटा दिए, अब विभाजित नहीं होगा। यहाँ पे कितना होगा देखिए तो शेषफल 34 को 6 से भाग दिए, छह पंचे तीस, शेषफल कितना आ रहा है? चार। और यहाँ पे कितना आ रहा है? एक। तो यहाँ से एक रिजल्ट निकल के आ रहा है। क्या रिजल्ट निकल के आ रहा है? माइनस में जो डेटा है उसको सीधे सीधे भाजक से घटा दीजिए तो आपको आंसर मिल जाएगा। यहाँ पे आंसर कितना आ रहा है देखिए, शेषफल एक। ये एक कैसे आया? ये जो चार है भाजक, इससे माइनस वाला डेटा को घटा दिया। यहाँ पे देखिए ये जो छह है भाजक, इससे ये माइनस वाला डेटा को घटा देता हूँ तो कितना मिल गया? चार मिल गया। और भी समझ सकते हैं एग्जाम्पल आप, ये देखिए उनचास जो है ये सात से पूर्णतः विभाजित हो रहा था, लेकिन इसमें से मैं तीन घटा दिया। अब जो है डेटा ऊपर में बन रहा है, सात से विभाजित नहीं होगा। कितना शेषफल आएगा देखिए, ये तो छियालीस, छियालीस को सात से भाग दिया, सात छंग बयालीस, शेषफल कितना आया? चार। ये चार कैसे मिलेगा? तो इस भाजक से इस तीन को घटा दीजिए, शेषफल मिल गया चार। वही रिजल्ट यहाँ पे अप्लाई कर दीजिए। कैसे करूँगा? भाजक से ये माइनस वाला डेटा को घटा दूँगा, शेषफल कितना मिल गया? छत्तीस। तो इन बातों को समझना है आपको। कैसे समझेंगे? छोटे छोटे एग्जाम्पल लेके, क्योंकि बड़े एग्जाम्पल तो सॉल्व ही नहीं होंगे बिना कैलकुलेटर के। तो छोटे छोटे एग्जाम्पल को लीजिए, जैसा मैं लिया हूँ। प्लस होता यहाँ पे तो सीधे तीन शेषफल बचता, लेकिन माइनस होके इसका गेम बिगाड़ दिया ना। ये उनचास हो रहा था, लेकिन माइनस होके अब यहाँ जो डेटा बनेगा वो सात से विभाजित होगा कि नहीं होगा, टेंशन हो गया। तो सीधे सीधे शेषफल कैसे बताएँगे? ये जो भाजक है उससे माइनस वाला डेटा को घटा देंगे, तो यहाँ पे चौवालीस से आठ को क्या किया मैं, घटा दिया। एक और क्वेश्चन है, उसको भी देख लीजिए, वो भी बहुत आसानी से बन जाएगा। पचासी की पावर में संतानवे माइनस सत्ताईस, इसको डिवाइड कर रहे हैं किससे? छियासी से। तो x प्लस वन से विभाजित कर रहे हैं, तो आप ऊपर क्या करिए, x की पावर n प्लस वन का फॉर्मेट बनाइए, प्लस वन लिखे तो बैलेंस करने के लिए माइनस वन और माइनस का सत्ताईस पहले से है। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा देखिए, पचासी की पावर संतानवे प्लस एक, ये हो गया माइनस का अट्ठाईस डिवाइड बाई कितना, छियासी। ये डेटा छियासी से पूर्णतः विभाजित हो जाता, लेकिन अट्ठाईस घटा दिए हैं, अब नहीं होने वाला। तो यहाँ पे कैसे बताएँगे शेषफल, भाजक से अट्ठाईस को घटा दीजिए, कितना आ जाएगा, अंठावन, ये होगा आंसर। तो इस प्रकार के प्रश्न बनते हैं घातांकीय भाग पर आधारित प्रश्न में। बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है।
माइनस वाला में थोड़ा आपको समझना है, रटना नहीं है, समझना है। समझाने के लिए छोटे छोटे एग्जाम्पल लिया हूं मैं। तो ये जो दो रिजल्ट बताया, इस रिजल्ट को ध्यान रखेंगे। ऐसा कुछ फॉर्मेट मिलता है तो ये हमेशा x प्लस वन से विभाजित होगा, जहां पे n विषम होना चाहिए। ऐसा कुछ फॉर्मेट मिलता है तो ये हमेशा x माइनस वन से विभाजित होगा, जहां पे n सम भी हो सकता है और विषम भी हो सकता है। ठीक, दो रिजल्ट और ऐड होते हैं इसमें, एक और वीडियो आपको प्रोवाइड हो जाएगा, दो रिजल्ट उसमें और ऐड होंगे, आपका ये टॉपिक कंप्लीट हो जाएगा। तो यहां तक पढ़ लीजिए, इसमें दो रिजल्ट और ऐड करके एक और वीडियो मैं आपको प्रोवाइड करा दूंगा। ठीक, तो मिलते हैं अगले वीडियो में। आशा करता हूं आपको समझ में आया होगा। जो भी डाउट होगा आप कमेंट में पूछ सकते हैं। मिलते हैं अगले वीडियो में, धन्यवाद।